Hey class 9th, केम छो मेरी जान, मस्त मजा मा। Please let me know in the comment section. आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास 9th के इंग्लिश के बिहाइव बुक का chapter number 6 my childhood. My childhood के फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट को हमने ऑलरेडी आपके लिए लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन के साथ अपलोड कर रखा है। अगर आपने उन दोनों पार्ट्स की वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो बहुत ज्यादा छोटी छोटी वीडियोस है, ऊपर इंफॉर्मेशन बटन पर आपको लिंक आ रही होगी, लिंक पर जाकर आप उन दोनों वीडियोस को जरूर देखो। हमने फर्स्ट पार्ट और सेकेंड पार्ट में पैराग्राफ नंबर 7 तक पढ़ लिया था। मैं आपको एक थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूं कि हमने लास्ट पार्ट के अंतिम में क्या पढ़ा था। हमने पार्ट 7 में पढ़ा था ना कि भाई एपीजे अब्दुल कलाम के स्कूल में एक दिन एक ऐसे टीचर आते हैं जो देखते हैं कि भाई अब्दुल कलाम जो कि मुसलमान थे, ये अब्दुल कलाम अपने दोस्त जो कि ब्राह्मण था उसके साथ बैठते थे। अब इस टीचर को ये बात अच्छी नहीं लगती है और ये टीचर एपीजे अब्दुल कलाम को कहता है कि आप यहां से उठिए और पीछे जाकर बैठिए। ये बात दोनों को बुरी लगती है, एपीजे अब्दुल कलाम और उनका जो दोस्त था रामानंदा शास्त्री, इन दोनों को बुरी लगती है और ये दोनों अपने पापा मम्मी को जाकर ये बात बताते हैं। फिर ये जो रामानंदा शास्त्री के पापा हैं ये टीचर को बुलाते हैं और कहते हैं कि आपको बच्चों से ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। फिर वो कहते हैं कि आपको बच्चों से माफी मांगनी पड़ेगी या आप रामेश्वरम छोड़ के चले जाओ। ये टीचर को एहसास होता है कि मैंने कितनी बड़ी गलती कर दी है हिंदू और मुसलमान में भेदभाव करके। ठीक है, अब हम इसके आगे पढ़ेंगे पैराग्राफ नंबर 8 से। आगे देखते हैं क्या कहता है कि on the whole the small society of Rameswaram was very rigid in terms of the segregation of different social groups. ये कहते हैं एपीजे अब्दुल कलाम कहते हैं कि अगर हम पूरे रामेश्वरम की बात करें तो पूरे रामेश्वरम का जो छोटा सा समाज था, ये रामेश्वरम खुद ही एक छोटी सी जगह है और यहां पर जो रहने वाले लोग थे वो काफी सख्त थे। किस मामले में सख्त थे? In terms of the segregation of social groups. मतलब ये क्या करते थे? सेग्रीगेशन करते थे। सेग्रीगेशन का मतलब क्या होता है? डिफरेंस, भेदभाव करना। सेग्रीगेशन का मतलब क्या होता है? भेदभाव करना, किसी एक जात को ऊंचा समझना और किसी दूसरे जात को नीचा दिखाना, इसको हम सेग्रीगेशन कहते हैं। तो ये कहते हैं कि भाई पूरे रामेश्वरम में जितने भी लोग रहते थे ना, वो क्या करते थे? वो अपनी अपनी जात को बढ़ावा देते थे, वो अलग अलग कास्ट और जातियों में भेदभाव करते थे, सेग्रीगेट करते थे। ठीक है। However my science teacher Subramania Iyer, though an orthodox Brahmin, was a very conservative wife, was something of a rebel. अब ये कहते हैं कि भाई पूरा रामेश्वरम अपनी अपनी जात को लेकर काफी ज्यादा बढ़ावा देता था अपनी जात को, हिंदू मुस्लिम में वो फर्क करते थे, लेकिन हमारे साइंस के टीचर ऐसे नहीं थे। एपीजे अब्दुल कलाम बताते हैं कि जो मेरे साइंस के टीचर थे शिव सुब्रमण्य अय्यर, ये एक ब्राह्मण परिवार से ताल्लुक रखते थे। इनका जो जन्म हुआ था कट्टर ब्राह्मण परिवार। ऑर्थोडॉक्स का मतलब क्या होता है? जो कट्टर ब्राह्मण होते हैं, जो केवल ब्राह्मणों को ही बढ़ावा देते हैं, केवल ब्राह्मणों की ही बात सुनते हैं और ब्राह्मण होने पर गर्व करते हैं, उनको हम ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण कहते हैं। ठीक है, तो जो इनके साइंस के टीचर थे सुब्रमण्य अय्यर, ये एक कट्टर ब्राह्मण परिवार से थे और इनकी जो पत्नी थी बहुत ही छोटे दिमाग की थी, बहुत ही कंजर्वेटिव वाइफ थी। कंजर्वेटिव कौन होता है? जिसकी सोच छोटी होती है, जो जात पात में विश्वास रखता है, जो अलग-अलग जातियों की इज्जत नहीं करता, उसको हम कंजर्वेटिव वाइफ कहते हैं। तो हमारे साइंस के टीचर शिव सुब्रमण्य अय्यर ये वैसे तो एक ब्राह्मण परिवार से थे और इनकी पत्नी भी बहुत ही छोटे दिमाग की थी, लेकिन फिर भी was something of a rebel. लेकिन जो मेरे साइंस टीचर थे वो क्या थे? वो एक तरीके के विद्रोही थे, एक तरीके के रीबेल थे। वो जात पात पर बा-, जात पात पर विश्वास नहीं रखते थे, वो रामेश्वरम के लोगों से बिल्कुल अलग सोचते थे। He did his best to break social barriers so that people from varying backgrounds could mingle easily. A, APJ Abdul Kalam आगे बताते हैं कि जो हमारे टीचर हैं इन्होंने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया, इन्होंने बहुत ट्राई करा कि ये जो जात पात की जो चीजें हैं, जो सोशल बैरियर्स हैं, जो हिंदू मुसलमान में फर्क है, हिंदू हिंदू में फर्क है, इस फर्क को वो मिटाने की कोशिश कर रहे थे ताकि जो लोग हैं ना वो एक दूसरे में मिंगल कर पाए, एक दूसरे से मिक्स हो जाए, एक दूसरे के साथ आगे बढ़ें। ठीक है, He used to spend hours with me. APJ Abdul Kalam कहते हैं कि भाई जो मेरे साइंस के टीचर थे ना, वो मेरे से घंटों बातें किया करते थे और हमसे कहते थे कि कलाम, मैं चाहता हूं कि you to develop so that you are on par with the highly educated people of the big cities. APJ Abdul Kalam बताते हैं कि जो मेरे साइंस के टीचर थे ना, वो मेरे साथ घंटों बिताया करते थे और मुझसे कहा करते थे, क्या कहा करते थे, वो हमसे कहते थे कि Kalam, I want you to develop, मैं चाहता हूं कि तुम इतना आगे बढ़ो, इतना आगे बढ़ो कि तुम उन सभी लोगों से आगे बढ़ जाओ। ऑन पार का मतलब, ऑन पार का मतलब होता है फ्रंट, मतलब सबसे आगे रहना। ठीक है, तो इनके टीचर कहते थे कि कलाम, मैं चाहता हूं तुम इतना आगे बढ़ो, तुम इतना आगे बढ़ो कि तुम उन सभी लोगों से आगे बढ़ जाओ जो लोग शहरों में रहते हैं, उच्च शिक्षा पाते हैं, हाईली एजुकेटेड होते हैं, आप उन सभी लोगों से आगे बढ़ जाओ, ये मेरी इच्छा है। ये कौन कहता था? ये सुब्रमण्य अय्यर जो एपीजे अब्दुल कलाम के टीचर थे वो कहते थे। ठीक है, आगे पढ़ते हैं पैराग्राफ नंबर 9 में। One day he invited me to his home for a meal. अब एक दिन हुआ क्या कि एपीजे अब्दुल कलाम के जो साइंस टीचर थे ना, इन्होंने अब्दुल कलाम को अपने घर पर खाने के लिए बुलाया। His wife was horrified. अब इस बात से जो शिव सुब्रमण्य अय्यर थे, जो साइंस के टीचर थे, उनकी पत्नी ना इस बात से बिल्कुल चिढ़ गई। किस बात से चिढ़ गई? At the idea of a Muslim boy Being invited to dine in her ritually pure kitchen. उनका जो साफ सुथरा किचन था, तो ऐसा होता है ना कि हिंदुओं में क्या होता है कि जो ब्राह्मण परिवार से होते हैं ना, उनके किचन में स्लीपर पहन के जाना अलाउ नहीं होता है, बिना नहाए आप अगर किचन में चले गए तो वो भी अलाउ नहीं होता है। तो इसी चीज को हम रिचुअली प्योर किचन कहते हैं। रिचुअली प्योर का मतलब ये देखो, kept protected from all outside influences, मतलब बाहरी लोग जिस जगह पर ना आ पाए उसको हम कहते हैं रिचुअली प्योर किचन। ठीक है, तो जब इनकी वाइफ सुनती हैं कि भाई एपीजे अब्दुल कलाम खाने के लिए आ रहे हैं, तो ये इस बात से काफी चिढ़ जाती हैं। किस बात से चिढ़ जाती हैं कि एक मुस्लिम लड़का खाने के लिए घर पर आ रहा है और वो भी मेरे किचन में बैठकर खाएगा, ये बात उनके पत्नी को पसंद नहीं आती है। She refuse to serve me in her kitchen, और इसी वजह से जो मेरे साइंस टीचर की पत्नी थी ना, उन्होंने मना कर दिया कि मैं किसी मुस्लिम लड़के को अपनी किचन में खाने नहीं दूंगी। Shiv Subramania Iyer was not perturbed, और ये बात सुनने के बाद जो हमारे साइंस के टीचर थे ना, वो बिल्कुल भी परेशान नहीं हुए। पर्टर्ब्ड का मतलब होता है डिस्टर्ब होना, परेशान होना। तो ये बात सुनकर ना कि भाई आ, मैं किसी मुस्लिम लड़के को अपने किचन में नहीं खाने दूंगी, अपनी पत्नी की ये बात सुनकर शिव सुब्रमण्य अय्यर बिल्कुल भी परेशान नहीं होते हैं और ना ही वो अपनी पत्नी से गुस्सा होते हैं। इसके बदले में वो क्या करते हैं, he served me with his own hands. भाई जब अपनी जब उनकी पत्नी ने मना कर दिया कि मैं तो खाना नहीं देने वाली हूं अपनी किचन में, तो सुब्रमण्य अय्यर ने क्या किया, अपने हाथों से अब्दुल कलाम को खाना दिया और उनके बगल में बैठ गए अपना खाना लेकर उनके साथ खाने के लिए। He wife watched us from behind the kitchen door. जो सुब्रमण्य अय्यर की जो पत्नी थी, जो हमारे साइंस टीचर की पत्नी थी, वो ये सारी चीजें अपने किचन के दरवाजे के पीछे से देख रही थी।
Hey dear learners, hope you all are preparing well for your term one examination. और आपको इतना तो पता ही होगा कि इस बार आपका जो टर्म वन एग्जामिनेशन होने वाला है उसका पेपर पैटर्न बिल्कुल हट के आने वाला है। जी हाँ, तो क्या किया जाए, Unacademy इजी के लिए लेकर आया है आपके लिए कॉम्प्रिहेंसिव प्रिपरेशन पैकेज, जिसमें अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप Unacademy के Ask A Doubt फीचर का यूज करके अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हो और अपने आने वाले एग्जाम के लिए emerge mega mock board exam के मॉक टेस्ट से प्रिपेयर कर सकते हो। जी हाँ, ये मॉक टेस्ट आपके लिए बहुत ज्यादा स्पेशल होने वाला है क्योंकि आपके पास चांस है कि आप 50 लाख तक के इनाम जीत सकते हो। जो टॉप रैंकर्स होंगे इस टेस्ट में उनको MacBook Air, iPad Pro, iPhone 12, OnePlus 9, laptop, headphones, Unacademy के ब्रांडेड ट्रॉफीज और गुडीज भी दिए जाते हैं। भाई ये जो मॉक टेस्ट होने वाला है ये क्लास 10th एंड 12th के लिए होगा। ये अगर आपके बड़े भैया हैं, आप क्लास 9th में हो, आपके बड़े भैया है या आपकी कोई बड़ी दीदी है तो आप उनको रिकमेंड कर सकते हो क्योंकि भाई ये मॉक टेस्ट बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होने वाला है। 27 टू 30 नवंबर के बीच में 5 बजे से लेकर 6:30 बजे तक ये टेस्ट चलेगा। अब कौन से दिन, कितने टाइम, कौन से सब्जेक्ट का एग्जाम है आप पीछे बैनर पे देख सकते हो। सो, किस चीज का वेट कर रहे हो यार, फटाफट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, वहां पर आपको मॉक टेस्ट में एनरोल करने का लिंक मिल जाएगा। Please click on the link और फ्री में इस मॉक टेस्ट को अनलॉक करो। मेरा कोड है PREM। आप इसी कोड का यूज करके Unacademy से किसी भी तरीके की परचेसिंग 10% डिस्काउंट पे कर सकते हो। So go enjoy.
I wondered whether she had observed any difference in the way I ate rice, drank water और cleaned the floor after the meal. APJ Abdul Kalam कहते हैं कि मैं सोच रहा था कि क्या इनकी पत्नी को कुछ अंतर दिख रहा है क्या, मतलब जिस तरीके से मेरे साइंस टीचर जो एक ब्राह्मण थे, जिस तरीके से वो चावल खा रहे थे, बिल्कुल उसी तरीके से मैं भी चावल खा रहा था। जिस तरीके से वो पानी पी रहे थे, बिल्कुल उसी तरीके से मैं भी पानी पी रहा था। खाना खाने के बाद जिस तरीके से उसने जो अगल बगल जो थोड़ा बहुत गिर गया था उसको जैसे ही वो उठा रहे थे, बिल्कुल मैं भी वैसा ही कर रहा था। तो मैं ये सोच रहा था कि क्या कोई अंतर दिख रहा है क्या उन्हें कि एक ब्राह्मण जैसे खाता है, एक मुसलमान जैसे खाता है, क्या इसमें कोई अंतर है क्या? ये बात एपीजे अब्दुल कलाम सोच रहे थे, ठीक है। When I was leaving his house, APJ Abdul Kalam आगे बताते हैं कि जब मैं खाना खाकर घर से जाने लगा तो मेरे जो साइंस के टीचर थे ना, उन्होंने कहा कि भाई तुम्हें अगले हफ्ते फिर से हमारे यहां डिनर पर आना है, you have to join us for the dinner again the next weekend. मतलब एपीजे अब्दुल कलाम घर से खाकर जैसे ही निकल रहे थे उनके घर से, तो फिर से उनके साइंस टीचर ने क्या कहा, invited me to join him for dinner again the next weekend. उनके साइंस टीचर ने दोबारा कहा कि एपीजे अब्दुल कलाम, मैं चाहता हूं कि आप अगले हफ्ते फिर से हमारे घर पर आएं और फिर से हमारे साथ बैठकर खाना खाएं। Observing my hesitation he told me not to get upset. अब एपीजे अब्दुल कलाम जैसे ही सुनते हैं कि उनके साइंस के टीचर दोबारा उन्हें खाने के लिए बुला रहे हैं, तो वो थोड़ा सा परेशान हो जाते हैं, थोड़ा सा हिचकिचाते हैं। क्यों हिचकिचाते हैं? क्योंकि उन्होंने देखा कि साइंस टीचर की जो पत्नी थी उनको ये बात अच्छी नहीं लगी कि एक मुस्लिम लड़का उनके यहां पर आकर खाए। इसलिए एपीजे अब्दुल कलाम क्या कर रहे थे, थोड़ा सा हेजिटेट कर रहे थे, थोड़ा सा हिचकिचा रहे थे आने में। अब इस चीज को देखकर ना उनके साइंस के टीचर ने क्या कहा पता है? उनके साइंस के टीचर ने कहा कि भाई मेरी पत्नी ने जो तुम्हारे साथ किया इस बात से बिल्कुल भी परेशान ना हो। क्यों परेशान ना हो? क्योंकि once you decide to change the system such problems have to be confronted. वो कहते हैं कि अगर तुम पूरा का पूरा व्यवस्था बदलना चाहते हो, कोई ऐसी रिचुअल, कोई ऐसा रूल बदलना चाहते हो जो पुराने समय से चली आ रही है, तो तुमको ऐसी छोटी-छोटी दिक्कतें आती रहेंगी। मतलब शिव सुब्रमण्य अय्यर कहते हैं कि अगर हमें जात पात को हटाना है ना, तो ऐसी छोटी-छोटी दिक्कतों का सामना तुम्हें करना पड़ेगा, तुम्हें कन्फ्रंट करना पड़ेगा। कन्फ्रंट का मतलब होता है सामना करना, फेस करना, ठीक है। और फिर आगे एपीजे अब्दुल कलाम बताते हैं कि when I visited his house the next week, मतलब फिर मैं अगले हफ्ते जब उनके घर पर खाने के लिए गया तो हुआ क्या कि जो मेरे साइंस टीचर की पत्नी थी ना, वो खुद मुझे अंदर ले गई अपने किचन में and served me food with her own hands, और उन्होंने खुद अपने हाथों से मुझे खाना खिलाया। मतलब उनकी पत्नी ये सारी चीजें देखकर एकदम बदल गई कि भाई हिंदू मुसलमान में तो सचमुच कोई फर्क नहीं होता, फर्क है तो केवल हमारी सोच में। चलते हैं अपने टेंथ पैराग्राफ पर। आगे एपीजे अब्दुल कलाम बताते हैं कि then the second world war was over and India's freedom was imminent. वो कहते हैं कि भाई uh, ये सब होते होते सेकेंड वर्ल्ड वॉर मतलब 1945 में वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ था, तो ये कहते हैं कि भाई धीरे धीरे सेकेंड वर्ल्ड वॉर जो 1939 में शुरू हुआ वो 1945 में जाकर क्या हो गया, खत्म हो गया। और जो इंडिया की आजादी थी वो पूरी तरीके से पक्की हो गई थी, पूरी तरीके से एमिनेंट हो गई थी। एमिनेंट का मतलब कोई चीज फिक्स हो जाना, ठीक है। तो ये कहते हैं कि भाई सेकेंड वर्ल्ड वॉर अब तक खत्म हो चुका था और इंडिया बिल्कुल आजाद होने वाला था। इंडिया की जो आजादी थी ना वो बिल्कुल पक्की हो चुकी थी। Indians will build their own India declared Gandhi ji. और गांधी जी ने तब तक ये भी कह दिया था कि जो हम भारतीय हैं हम अपना नया इंडिया बनाएंगे, हम अपने तरीके से इंडिया बनाएंगे। मतलब इंडिया अब आजाद होने वाला था। The whole country was filled with an unprecedented optimism. और जो पूरा देश था ना ये इस आजादी की बात से इतना खुश हुआ, इतना आशा लगाकर बैठ गया कि ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था। अनप्रेसिडेंटेड का मतलब होता है कि ऐसा जो पहले कभी ना हुआ हो, जो बिल्कुल नया हो, ठीक है। तो देशवासियों के लिए ये बात बिल्कुल नई थी कि भाई हमारा इंडिया आजाद हो जाएगा। सभी देशवासियों के मन में एक आशा जग गई थी, एक ऑप्टिमिज्म आ गई थी कि हाँ हमारा देश भी अब आजाद होने वाला है। I asked my father for permission to leave Rameswaram and study at the district headquarter in Ramanathapuram. इसी बीच एपीजे अब्दुल कलाम अपने पापा से परमिशन मांगते हैं कि पापा मुझे रामेश्वरम से निकलना है बाहर, जो रामनाथपुरम है, रामनाथपुरम रामेश्वरम से एक बड़ा शहर था, चेन्नई में ही पड़ता है, ठीक है। तो एपीजे अब्दुल कलाम अपने पापा से कहते हैं कि पापा मुझे रामेश्वरम से निकलकर रामनाथपुरम में जाकर पढ़ना है। जो रामनाथपुरम था ना ये डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर था, आप ऐसे कह सकते हो कि एक बड़ा शहर था चेन्नई का, ठीक है। वहां पर जाकर एपीजे अब्दुल कलाम पढ़ना चाहते थे। अब जैसे ही ये बात इनके पापा सुनते हैं तो इनके पापा क्या सोचते हैं पता है? He told me as if thinking aloud. देखो यहां पर ना आपको जितनी भी एक्सप्लेनेशन यूट्यूब पर मिलेगी वो इस लाइन को उन्होंने गलत बताया है। मैं आपको बताता हूं इस लाइन का मतलब क्या होता है। He told me as if thinking aloud. देखो अब जो इनके पापा है ना, जैसे ही सुनते हैं कि एपीजे अब्दुल कलाम बाहर जाना चाहते हैं ना, तो उन्होंने बहुत सोचा और बहुत सोच के क्या कहा, उन्होंने कहा कि अब्दुल मुझे पता है कि तुम्हें बाहर जाना है ताकि तुम ग्रो कर सको, ताकि तुम आगे बढ़ सको। और फिर उनके पापा एक एग्जाम्पल भी देते हैं, कहते हैं कि does the seagull not Fly across the sun alone and without a nest. वो कहते हैं कि भाई एक दिन तो सबको बाहर जाना है। फर्स्ट फ्लाइट आपने चैप्टर पढ़ा होगा, उसमें जो सीगुल है वो भी एक दिन आसमान में उड़ता है, अकेला उड़ता है, अपने नेस्ट, अपने घोंसले से हटकर कहीं दूर चला जाता है, उड़ता है, अपना खाना इकट्ठा करता है और रहता है। मतलब इस एग्जाम्पल से एपीजे अब्दुल कलाम के पापा बताते हैं कि भाई कोई भी यहां पर अपने घर पर नहीं रहता, सबको कहीं ना कहीं बाहर जाना है ताकि वो ग्रो कर सकें। ठीक है, आगे उनके पापा कहते हैं खलील गिबरन, खलील गिबरन की, ये खलील गिबरन कौन है? ये एक राइटर है। ठीक है, खलील गिबरन की एक बात जो एपीजे अब्दुल कलाम की, एपीजे अब्दुल कलाम अपने पापा, जो एपीजे अब्दुल कलाम के पापा थे, वो अपनी वाइफ मतलब एपीजे अब्दुल कलाम की मां से कहते हैं, कहते हैं कि जो तुम्हारे बच्चे हैं वो सचमुच तुम्हारे बच्चे नहीं हैं, वो किसके बच्चे हैं? They are the sons and daughter of life's longing for itself. मतलब जीवन उनसे जो चाहती है, मतलब उनकी जिंदगी जो उनसे मांग करेगी, केवल वो उन्हीं के बेटे और बेटियां हैं। मतलब वो उनकी जिंदगी में जो उन्हें सही लगेगा वो करेंगे। इस वजह से तुम्हारे बच्चे तुम्हारे बच्चे नहीं हैं, ये किसके बच्चे हैं? ये जीवन उनसे जो चाहती है वही करेंगे, इसलिए ये किसके बच्चे हैं? जीवन के बच्चे हैं। They come through you but not from you. APJ Abdul Kalam के पापा उनकी मम्मी को समझाते हैं कि ये जो तुम्हारे बच्चे हैं ना, ये तुम्हारे बच्चे नहीं हैं, ये तुम्हारे थ्रू आए हैं, तुम्हारे अंदर से ये जरूर निकले हैं, लेकिन ये तुम्हारे लिए पैदा नहीं हुए हैं। You may give them your love, तुम उन्हें अपना प्यार दे सकती हो, लेकिन तुम उन्हें अपना विचार नहीं दे सकती। क्यों? क्योंकि भाई सभी लोगों का अपना अपना विचार होता है। कुछ लोग घर पर ही रह सकते हैं और कुछ लोग बाहर जाना चाहते हैं, ग्रो करना चाहते हैं, जैसे एपीजे अब्दुल कलाम ग्रो करना चाहते हैं। तो इस पूरे पैराग्राफ में ना, जो अब्दुल कलाम के पापा थे वो अब्दुल कलाम की मां को समझाते हैं कि आप परेशान ना हो, क्योंकि केवल अकेला तुम्हारा बेटा ऐसा नहीं है जो बाहर जा रहा है, सबके बेटे ऐसे ही होते हैं, जिस जिसको जरूरत पड़ती है, जिसको आगे बढ़ना है, वो बाहर जरूर जाता है। So this is the whole chapter written by our great scientist APJ Abdul Kalam. ये जो पूरा चैप्टर है ये विंग्स ऑफ फायर नाम की किताब से लिया गया है। Wings of fire APJ Abdul Kalam की ऑटोबायोग्राफी है। अगर कभी टाइम मिले तो अमेजॉन से ऑर्डर करके इस बुक को जरूर पढ़ें, because it can change your life. So this is all about this chapter. Hope you have loved this chapter. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट लाइक कर देना, चैनल को शेयर करो, सब्सक्राइब करो। मिलते हैं एक और धमाके धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए सत श्री अकाल और जय हिंद, बाय बाय।